अगेता विशे, शिक्षण ना महत्व विशे, गणू बदू क्या आई गयुचे, आने, it has been said in the best way. आजे जरे प्रशेंग चे, क्या तली मोटी शेंख्यामा विद्यात्यों साथे, मलवानों आने केईक वाद करवानों प्रशेंग आई चे, तो शिक्षण ने लगता, बीजी क्यारेक्टर भी लेंगी बाद करवाई चे चे, के प्रोग्रेसिव मुस्लम एजुकेशन ना, जे लोगों चे है, मातमें जोई वसे तो एक वाक्या चे, के एजुकेशन इस लाइट, इल्म रोश्नी चे, अने रोश्नी नू काम, अंधेरा उलेच्वान चे, रस्तो बतावान चे, शिक्षण अपने एज शिक्षण ने जरूर चे, के जे रोश्निया पे अपना जीवन न माग शर्वल बनाए, अने साथी इंपोर्टन्ट जे शिक्षण अमात्व चे, विज तेलेंट्स अने एक्सेलेंशी, एनी शाथे, आजे डेस ने, समाज ने, जरूर चे, चारीत्रवान, संसकारी, अने चोखा इवानों नी जरूर चे, अने आपने सिक्षण द्वारा, आवा गुणों अपना इंदर केडवाई, ए खुब जरूरी चे, के एक हाई लेवल्यू केरेक्टर होई, चारीत्र होई, के जरूर नोट अनली पोताना पूर्तु समीत होई, नोट अनली फॉर आवर फैमिली, परंतु समाज, अने राष्ट्र ने माज द्रशन आपतो एक चारीत्र आपनों घृत्र थाय, के आशिक्षन्दा, एनापम, विशेषबार, मुक्वामागुच्वने, विद्यार्थी, बाई बेनों ने, खास विनंती करुचू, के शिक्षन्नी, एक्सेलेंस्नी साथे साथे, विद्या चारीत्र, के जे आजे, not only in our country, but all over the world, जे क्राइश चे, के वे द्रश्टाचार खूँचे, एक द्रश्टाचार कही रहते हैं, एक चारीत्र, कोई उमपना लिगे द्रश्टाचा मनिश्य मावी जाएचे, तो एवाद प्रलुभन ने, शिक्षन दोवारा अपने दूर राखे, और उन्दा चारीत्र बनागे, एक खुब जरूरी छे, खाल्सकरी ने, युवान, विज्जार्थी, भाई बेनों ने हुविनें ती करिश, के कुरान शरीत महासूरे यूसुप छे, तो यूसुप अले सलाम अपने एक मोडेल हो जोई, के एमनीपा से बदीज पॉसिबिलिटीज अती है, एक गुनाह करवा माथे, सुन्दर है आतना, एमने पासे, दफर्स लेडी अफ दे कंट्री पॉसिबिलिटीज तो कमिट एडल्ट्री, पर युवा समय एमने अल्लाह ने हाजर नांज राकिने पुतानू खेरेक्टर साचे, ए आजमानमा एक खुब जरूरी छे, कि आपनों चारीत्र खुब उच्छ प्रकार नू होई, अने तमें जो युश्व अलेसलाम नी सुरत नू अभ्यास कर सो तो हमान गणा बदा लेसंस चे, चारीत्र नां पुतानी ज्यावलत चे अने समाज ने कही रही ते आप भी क्यारे कितलू बोलू तू नहीं बोलू, कोनी सामें बोलू, युश्व अलेसलाम ने पुतानू मोडेल राखे अने पुतानू चारीत्र ये प्रकानू उंद्या चारीत्र नू घरतर थाई, ये रिक यूँ शिक्षन नू उप्योग करें, तो शिक्षन ती पुतानों लाग लें। मैं जो शिक्षन में चारीत्र नू करिया है चे हमाँ छेला चार्थांच वर्स थी, रह्मानी 30 साथे अने MMCT मनुबरवाला मौनिश्री चेरिटेबल ट्रस्ट ना मोटा सकार साथे पीमेट एक प्रग्राम चलालती ती आयाईटी अने नीथ माठे एडमिशन प्रेपरेशन का राष्ट्री लेवलनी एक्जाम मी तैयारी विद्यार्थियों सारी ते करी शेके ते माठे ना प्रग्र। आवर्ष्टी वालियों और विद्यार्थियों ना एमा जरे रह्मानी ठटी साथे काम करता था तो विद्यार्थियों ने बिहार जवू पढ़ता था और गुजरात ना विद्यार्थियों खंचकार अनुभवता था कि बिहार जवा माठे वालियों मुकलवा माठे तैयार आवर्ष्थी वालियों ना आग्रह ने लईने अमें ए प्रोग्राम एमें सीटी याने पीमे मली ने गुजरात बेस्ट बनावियों चे अने इनन आमाद पुछे गिफ्टेड थर्डी इम ए प्रोग्राम मां पुरा गुजरात मांथी स्टूड़न्स टैलेंट स्टूडन्स अलेक्ट कर्वामाँ होसें ख़सकर इने एंजिनियरिंग ने मेरीकल मां जवा तब विजयतोंने इमने इस्पेशली टेस्ट ले वामाँसें परस्नालिटी टेस्ट लएने मेरिट अने बीज मेरिट उप्रांट परस्नालिटी एटिक्ट्यूट एवधी ठेस्ट लाईने सेलेक्शन करवा माँ उसे अने तीस विद्यारतियों मेडिकल अने एंजिनियरिंग माटे मेडिकल माटे सिर्फ छोक्रियों माटे नो प्रोग्राम छे अने एंजिनियरिंग माटे आयाईटी ना कोर्स माटे छोक्राओ नितेयार करवा माँ उसे अने एमा खुब मोटोव प्रोजेक्ट छे अने खुब खर्चाड भी छे और इंशाला अल्लाहने मदती अने सक्की दाताओना सभकारती आप प्रोग्राम सफर्तर सने भविश्य मापने देश ने बलके दुन्या में सारा मसारा एंजिनियर्स अने डॉक्टर आपिशी पिशूंगे वी चर्चोंगे तो आतबच के हूँ आप प्रोग्राम ने जाहरात करी नहीं तमाम वालियों विद्यार्तों ने भी विननती करूँ छूंगे आनुक रचार भी करें आवा कोई लाइक विद्यार्तों तो आने MMCT पिमेट ना जे आप प्रोग्राम ना कन्वीनरों छे आमने संपर्ट साद्वा नी विननती करिश अने खास जाए सिक्ष्ण बाव बाव मा अने एक्सलेंस बाव मा वदू करवाई गाई चे तो आप पाव मा वे वदर केता हूं ना थी परी पाच वो एक जवाद करिश के शारी घरतर मा शिक्षर मा क्यों कर जो एकलूं डॉक्टर बनी जाओ एकलूं एंजिनियर बनी जाओ के सीय बनी जाओ मात बना थी अत्वाता माते पूर्तू ना थी जाओ मात बनी जाओ कऊ आओ एकलूं कर भी एकलों एकलूं है के पुतानी टेलेंस होई तेनो प्योप करिश के आही ते जे भी रही ते आपने आपे शिक्ता होई समाज ने देश ने के दुनिया ने ते आप वामाथे ना प्रोगरतर ठाई एवी चाशा थे आप सम्ने लोगते अमने बोल्वामाथे ना जी मंकाय पते बेदर लूमा आयो का तीम छे जे प्रोग्रेसी ना ट्रस्टी यू आ ट्रस्टी हो छे ते खुबज मैनत करी ने अमेजे करी तेना ती वध्यार सारू काम करी रहला छे थे थेंक यू रहला थेंक यू लाग साय फोर इंकरीजिग अस मित्रो हमराज आपडिवच्चे डेप्यटी कमिस्टनर ओफ पोलिस सूरत सहे जनाव अनारवारा साहे उपस्तित्या चे प्रोग्रेसिव मुस्लिम एजिगेशन ट्रस्ट वती एंनो बुके ओडे स्वागत करा माते हूं ट्रस्टना प्रमु के वाही जुरिमान भाई पतायल साहब ने विनन्दी करे छू के ते ओ अनारवारा साहब नु स्वागत करे थैंकिय। जिरमान भाई अत्यारे पतारेला प्रोग्रेसिव मुस्लिम एजिगेशन ट्रस्ट ना परिवार ना सप्या अने मेडिकल फंड ना ओपरेटर जनाब दॉक्टर यूसुप पतेल साहब नु इबरहें बने विनन्दी करीज के वुके आपी स्वागत कर से एमनी साथेट पतारेला रादेलना वडिल अगरनी जनाब हाजी अब्दुल वहाव खान साहिर नु पुके आपी स्वागत कर से इबरहें बने विनन्दी कर शूँद थैंकियू मिड़ेला मित्रो जड़े अनारवाला साहिब आपरी वच्चे हाजर छे तो चपका सेमना विचारव आपना माटे खुबज उप्योंगी थैं बल से हुमिनन्दी कर विचू अनारवाला साहिब आपने के आप फ्रशन या नुरुप विचारव आपना हमारी स्वाक शेयर कर सो अनारवाला साहिब असलाम अलाइकम नहुंदहु नसली आला रसूले करीम फवजु बिल्लहि मैं शेय्टान रजीम बिस्मिल्लहि रर्रह्मान दहीम सबक पर फिर अदालत का सदाकत का सुजाएट का लिया जाएगा तुझ से काम दुनिया की इमामत का अलामा अकबाल के इस शेयर के साथ अपने बात बताने की मैं जुर्रत कर रहा हूं इसलिए के इंसाफ के लिए ये कलमा गो क्या करता है करीम के लिए ये क्या करता है हफाज़त के लिए ये क्या करता है हक गोही के लिए ये क्या करता है सच्चाई के लिए ये क्या करता है इमानदारी के लिए माओ बेहनों की इज़त के लिए ये क्या करता है खुद बिगाड़ता है या दुसनों की हिफाज़त करता है गरीबों की हिफाज़त करता है गरीबों को मदद करता है दरूद मंदों को मदद करता है एक लड़का है, उनियोसिटी में गोल्ड मेडल लाता है, उनियोसिटी के पूरे टीचर्स और स्टाफ और एड्मिनिस्टेटर्स उम्मीद रखके बैठे हैं कि उनियोसिटी में ये हमारी कॉलेज का लड़का ही गोल्ड मेडल लेके आएगा, अगर वो ही फैल हो जाए, तो आरे साथ ऐसा ना हो, ऐसी दुआ है, दुनिया को हमारी तलब है, हमारी जरूरत है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम कहां खड़े हैं, हम को जो करना चाहिए, हमारी जो जिम्यदारी थी, वो हम अदा कर रहे हैं, हम को कुरान की तालीमात पर चलना चाहिए था, हम उस पर मुस्त तकम रहने की बाद एक तरफ है, तालीम हासिल कर रहे हैं, कुरान पाक को समझ रहे हैं, उसको समझने की दूआ कर रहे हैं, उसको अमल पैरा होने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अल्लामा ने कहा कि वो मौजिस थे जमाने में मुसल्मा होकर, और हम खुर हुए तारी के कुरा होका तो कुरान को जब भूलते हैं तो जिल्लते भी आती है पस्मांगी भी आती है बदकिस्मती भी आती है बरबादिया भी आती है और हर कोई ठोकर पर चड़ा देता है हम नहीं अपने जगा को अपने वकार को भूल रहे हैं फिर याद दिलाने की जरूरत है मुझे इन मु इमांदार और मैंटी डॉक्टर हो ताके वह एपंडिक्सी बदले किड्नी को निकालके वेचना डारे एक पॉलिस ऑफीसर हो लेकिन ऐसा पॉलिस ऑफीसर हो कोई जो इमांदार हो लोगों की हफाज़त करें लोगों को ही इज़त के साथ वो ना खुद खेलता हो एक लीडर ह वो सियासी लीडर हो सियासत ना हो तो कौम की हमदर्दी लोगों की हमदर्दी जरूरत मर्दों की हमदर्दी रखता हो खुद ही उनको उनका शोशन करने लगे तो ऐसे सियासत नानों से भी दुनिया तौबा कर चुकी है तो जरूरत फिर मैं कहता हूं के सबक पर फिर अद पूरे आलम में बहुत सारी इक्तिलाफात और मुखालिफत के बावजूद इसलाम की दावत का काम पनफ रहा है लोग इसलाम की तरफ लपक रहे हैं